सितंबर माह में सोयाबीन की फसल पकने लगी है। कुछ क्षेत्रों में सोयाबीन की फसल पककर तैयार हो चुकी है। इतना ही नहीं, पिछले सप्ताह मंदसौर मंडी में नई सोयाबीन की आवक हुई। मंदसौर मंडी में नई सोयाबीन का मुहूर्त भाव आठ हजार दो सौ रुपये प्रति क्विंटल रहा। सोयाबीन की अर्ली वैरायटियां कटने की कगार पर है। इधर 9560 सोयाबीन वैरायटी पीला मोजेक रोग के कारण सूखने लगी है। किसानों के अनुसार सितंबर के अंतिम सप्ताह तक मंडियों में नई सोयाबीन की अच्छी आवक होने लगेगी। वहीं दूसरी ओर सोयाबीन के भाव बढ़ाने के लिए किसान आंदोलन कर रहे हैं। इसके बावजूद सोयाबीन के भाव बढ़ेंगे या नहीं यह अभी स्पष्ट नहीं है, क्योंकि अभी तक सोयाबीन के भाव को लेकर सरकार की ओर से कोई अधिकृत प्रतिक्रिया नहीं आई है। लेकिन जानकारों के अनुसार अगर सब कुछ ठीक रहा तो सितंबर के दूसरे सप्ताह से सोयाबीन की नई उपज का मंडी में आवक का श्री गणेश हो जाएगा। इस समय खेतों में फसल पक रही है, हालांकि कहीं कहीं बीमारी भी लग रही है। ऐसे में किसान वर्ग चाहता है कि उन्हें भाव अधिकतम मिले, क्योंकि इसका लागत खर्च अधिक है। दरअसल पिछले तीन साल से सोयाबीन के भाव नुकसान वाले मिल रहे हैं। सोयाबीन के भाव बढ़ाने को लेकर किसान पिछले पंद्रह दिनों से रैली ज्ञापन देकर देकर विरोध प्रदर्शन कर रहे हैं, जिसका कुछ असर भावों पर देखने को मिला है। जहां अगस्त माह की शुरुआत के दौरान जहां सोयाबीन के भाव 4000 से 4200 रुपये प्रति क्विंटल हो गए थे, वहीं अगस्त माह के अंत में यह भाव 4500 से 4700 रुपये प्रति क्विंटल तक हो गए। हालांकि यह भाव अब भी न्यूनतम समर्थन मूल्य से कम है, क्योंकि सोयाबीन का समर्थन मूल्य चार हजार आठ सौ बानवे रुपये क्विंटल है। अनाज व्यापारियों के अनुसार 2022 में सोयाबीन 6700 से 6800 रुपये प्रति क्विंटल बिका था। वही देखा जाए तो सोयाबीन का भारत में 12 मिलियन टन उत्पादन होता है। यह भारत में खरीफ की फसल है। भारत में सबसे ज्यादा सोयाबीन मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, राजस्थान में उत्पादित होती है। भारत सरकार के जारी ताजा आंकड़ों के अनुसार मध्य प्रदेश पाँच दशमलव चार सात मिलियन टन सोयाबीन उत्पादन के साथ पहले नंबर पर आ गया है। देश के कुल सोयाबीन उत्पादन में मध्य प्रदेश का योगदान इकतालीस दशमलव नौ दो प्रतिशत है। महाराष्ट्र पाँच दशमलव दो तीन मिलियन टन के साथ दूसरे नंबर पर है। देश के कुल उत्पादन में महाराष्ट्र का योगदान चालीस दशमलव शून्य एक प्रतिशत है, जबकि राजस्थान एक दशमलव एक सात मिलियन टन उत्पादन के साथ तीसरे नंबर पर है और देश के कुल सोया उत्पादन में राजस्थान का योगदान आठ दशमलव नौ छह परसेंट है। पिछले दो सालों में मध्य प्रदेश में सोयाबीन उत्पादन में कमी आने से मध्य प्रदेश पिछड़ गया था। वहीं कृषि लागत एवं मूल्य आयोग सीएसीपी की रिपोर्ट के अनुसार सोयाबीन की उत्पादन लागत तीन हजार दो सौ इकसठ रुपये प्रति क्विंटल है, लेकिन मंडियों में यह तीन हजार पाँच सौ से चार हजार रुपये के बीच बिक रही है।
Soybean processors association of India, SOPA के आंकड़ों के मुताबिक 2013 से 14 में सोयाबीन का औसत भाव 3,823 रुपये प्रति क्विंटल था, जो आज की कीमतों के लगभग बराबर है। यही कारण है कि किसानों में सोयाबीन के भाव को लेकर राज्य एवं केंद्र सरकार के प्रति आक्रोश पनप रहा है। इस आक्रोश के बावजूद अब तक केंद्र एवं राज्य सरकार की ओर से सोयाबीन के भाव बढ़ाने को लेकर कोई प्रतिक्रिया नहीं आई है। ऐसे में सवाल ये उठता है कि आने वाले सीजन में सोयाबीन के भाव क्या रहेंगे। दरअसल सोयाबीन का सीजन जल्द शुरू होने वाला है। कृषि जानकारों के अनुसार सीजन की शुरुआत सितंबर माह के अंतिम सप्ताह में हो जाएगी। वहीं कृषि विश्वविद्यालय जबलपुर द्वारा जारी किए गए औसत मासिक मूल्य पूर्वानुमान के मुताबिक सोयाबीन के भाव सितंबर 2024 में 4101, अक्टूबर 2024 में 4099, नवंबर 2024 में चार हज़ार दो सौ तिरासी, दिसंबर 2024 में 4417, जनवरी 2025 में चार हज़ार पाँच सौ इक्यावन एवं फरवरी 2025 में चार हज़ार पाँच सौ पैंतीस रुपये प्रति क्विंटल रहेंगे। सोयाबीन के भाव में गिरावट की वजह सोयाबीन तेल की प्रचुर मात्रा में उपलब्धता है। देश में सोयाबीन तेल का भरपूर स्टॉक है, वहीं विदेशों में सोयाबीन का भाव कम होने के कारण स्थानीय बाजार में सोयाबीन का भाव नहीं बढ़ पा रहा है। डीओसी की कमजोर बिक्री, विदेश से भारी मात्रा में तेल का आना, इससे लोकल में सोयाबीन साल भर से भाव में पिटती रही। प्रदेश की प्रमुख उज्जैन मंडी में सोयाबीन के अधिकतम भाव चार हजार चार सौ पचहत्तर रुपये के रहे। इसके अलावा सोयाबीन के भाव विदेशी बाजार पर निर्भर हैं। विदेश में सोयाबीन के भाव में उतार चढ़ाव होने पर देश में सोयाबीन के भाव घटते बढ़ते हैं। विदेश में सोयाबीन के भाव कम होने एवं तेल का पर्याप्त विस्तार होने के कारण भारतीय बाजारों में सोयाबीन के भाव नहीं बढ़ पा रहे हैं। बताया जा रहा है कि सरकार ने सोया तेल एवं सोयाबीन को आयात फ्री कर रखा है। वहीं सोयाबीन के वायदा कारोबार पर प्रतिबंध है, जिसके कारण भारतीय किसानों को सोयाबीन का पर्याप्त भाव नहीं मिल पा रहा है। सोयाबीन कारोबारियों के अनुसार अंतर्राष्ट्रीय बाजार में सोयाबीन की तेजी और मंदी बनती है। तीन चार साल पहले दस हजार रुपये प्रति क्विंटल के भाव देने वाला सोयाबीन इस साल भी किसानों की खास पसंद बना हुआ है। सरकार ने समर्थन दाम दो सौ बानवे प्रति क्विंटल बढ़ाया है। अब समर्थन दाम सोयाबीन का चार हजार आठ सौ बानवे रुपये हो गया है, जबकि गत वर्ष चार हजार छह सौ रुपये था। फिर भी मंडियों के कारोबार में समर्थन दाम का असर नहीं दिखाई दे रहा है। सीजन में गत वर्ष चार हजार आठ सौ रुपये से अधिक के भाव पर सोयाबीन मंडी में नीलाम हुआ था, लेकिन अब धीरे धीरे सोयाबीन इससे भी नीचे आ गया है। मंडी में फिलहाल सोयाबीन के भाव 4300 से 4700 रुपये प्रति क्विंटल तक बने हुए हैं। Bureau report, market times TV.